नमश्कारा देखरें ABC इंडिया मैं अमिद भोबिया दोस्तो आज हम बात करेंगे कीवी की खेती के बारे में कीवी की खेती के बारे में बहुत लोग पूछ भी रहे थे और असलम भाई ने तो मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज भी किया आप लोग भी इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर सकते हैं जिस भी खेती के बारे में जानना चाहते हूं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है जाईए और मुझे इंस्टाग्राम पर फोलो कीजिए इसी के साथ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन को दबा लीजिए क्योंकि इस वीडियो में आपको मिलने वाला है कीवी की खेती के बारे में संपूर्न ग्यान तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये समझने की जरूरत है कि कीवी के पोदे दो परकार के होते हैं नर और मादा नर और मादा दोनों ही पोदों के आवशक्ता होती है फ्रूट लेने के लिए अब आपको क्या करना है पांच मादा पोदे जब लगाने हैं तो एक नर पोदा उनके बीच में जरूर लगाना है तभी फ्रूट बनेगा जो नर पोदा है वो दो किसमे होती है जो भारत में उसकी में दो किसमे चलती है एलिसन नर और तमूरी नर जो मादा पोदे होते हैं इनके तीन चार किस्मे होती हैं एलिसन मादा, एवेट मादा, माटी मादा और एक हेवर्ड ये चार किस्में इसकी होती है तो इनमें से कोई भी किस्म जो है वो आप लगा सकते हैं अब बात करते हैं दोस्तो इसका पोदा लगाएं कैसे तो इसे लगाने के दो तरीके हैं एक बीज के जरीए और दूसरा कलम के जरीए सबसे बेस्ट तरीका है कलम के जरीए लगाने का क्योंकि कलम के जरीए जब आप लगाएंगे तब आपको ये मालूम होगा कि मादा पोद कौन सा है और नर्पोदा कौन सा है बीज के जरिये लगाएंगे तो आपको ये पता ही नहीं चलेगा दूसरी बात जो बीज के जरिये लगाएंगे ये साथ से आठ साल ले लेगा फल देने के लिए और जो कलम के जरिये लगाएंगे वो पोधा आपको चार से पांस साल के अं का 130 का इस तरह से मिल जाता है हिमाचल के अंदर इसकी बहुत सारी सरकारी निर्सिया हैं वहां पर ये मिलता है किसम आप अपने हिसाब से चुन लीजिएगा अब रही बात कि जो इसका पोदा है ये लगाना कब चाहिए कौन से मोसम में चाहिए तो अब 15 दिसंबर से लेके 15 फरवरी तक कभी भी इसका पोदा लगा लीजिए सबसे बैस्ट टाइम है अब का जो टाइम है वो सबसे बैस्ट है अब रही बात कि इसके पोदे की प्रोड़क्शन कितनी होती है तो एक पोदे के उपर जो 5-6 साल का 6 साल का पोदा है वो लगभग सतर से असी किलो फ्रूट देता है वैसे तो इसका फ्रूट अकर बजार मिलेने जाएंगे तो 35 रुपे से लेके 40 रुपे 45 रुपे 50 रुपे पर पीस मिलता है लेकिन होल सेल के अंदर जब हिमाचल से आते हैं फ्रूट तो वहाँ पर इनका भाव जो है वो उपर नीची हो से अब रही बात कि एक पौदे से प्रूट कितना हो जाता है तो मान लीजिए 200 रुपे किलो कम से कम बिग जाता है और आपकाygे जो है 70 किलो फुट कम से कम जो आ जाता है तो उसके हिसाब से 144,000 रुपे की प्रूड़क्शन एक पौदे से हो जाती है अब सबसे ज़ूरी बात कि ये उगाया कहां कहां जा सकता है तो इस पौदे को आप पहड़ी इलाके में हिमाचल है उत्राखंड है कुछ निचला इलाका जमुक्षमीर का है उन एरिया के अंदर इसे आप उगा सकते हैं तो ये मतलब पुरा का पुरा इसका प्रोसेस है अब मुझे लगता है कि आपको लगभग चीजे मैंने क्लियर कर दी हैं लेकिन इसी के साथ एक चीज और बता दूँ अगर आप इसकी फार्मिंग करना चाते हैं बड़े स्तर के उपर तो एक बार हिमा चल जाएए वहाँ पर सरकारी नर्सरी भी है प्राइवेट नर्सरी भी है वहाँ पर जाएए औ ये दोनों में फरक है तो अच्छा प्रोडक्शन अगर आपके लाके में हो तभी इसकी खेती कीजिएगा वरना नहीं कीजिएगा प्योंकि इसमें जितना मुनाफ़ा दिखाई देता है उतना घाटा भी हो सकता है डेड़ सू डेड़ सू रुपे के पोदे लगा कर पांस साल तक उन्हें संभालना और उसके बाद बहुत कम production मिले तो नुकसान हो सकता है तो आप एक बार सरकारी nursery में जाए प्राइवेट nursery में जाए और जो हिमाचल में इसकी खेती कर रहे हैं उत्राखंड में इसकी खेती कर रहे हैं उन लोगों से बाचित कीजिए झाल